कभी कभी प्रैक्टिकल एक्जम के वक्त स्मार्टफोन और क्यालकुलेटर यूज करने नहीं दिया जाता है तब अगर कोई रेजिस्टर की वैलू निकालना हो तो वो कैसे निकालते हैं वही आज हम इस वीडियो में सिखेंगे यहां पर हम एक फोर बैंड की रेजिस्टर ले लिए हैं जिसके कालर कोट कुछ इस तरह हैं ब्राउन ब्लैक रेड और गोल्डेन गोल्डेन कलर को पहले हम ठाक देते हैं फिर कालर कोट कल्कुलेशन करें उससे पहले आपको एक छोटा सा सेंटियन सियाद रखना होगा यानि कि इसका मतलब हुआ कि वीवी रॉइ कोई इंसा ने जोगी अच्छे काम किये हैं और आप इस स्क्रीन पर देख सकते हैं जो लेटर जिस कलर को इंडिकेट कर रहे हैं मैंने उसी कलर से उस लेटर को लिख चुका हूँ टॉलेरजन्स की बारे में हम बार में बात करेंगे लेकिन एवी कलर कोट अगर कैनकोलेशन करना हो तो रेजिस्टर में लेफ्ट साइड से राइट साइड की तलब हमें आगे बढ़ना है और एक है कालर भैंड की कोट नमबर को बीटाते हुए जाना है लास्ट कलर बैंड कि आर हमारा नामबर टू होगा और टोलेरेंस गोल्ड एन तो प्लास माइनस फाइब परसेंट होगा आप टोलेरेंस क्यों यूज होता है वह आम वीडियो के एंड में डिसकास करेंगी और अगर इसलबर होता तो वह 10 परसेंट होता तो आमें मिला यहार है 10 x 10 to the power 2 10 square plus minus 5 percent equal to क्या होता है 1000 ohm plus minus 5 percent यानि कि हम जानते हैं कि 1000 ohm equal to 1 kilo ohm plus minus 5 percent यह यह इसका फैलू है अब यह भी जान लेते हैं कि tolerance की यूज किया जाता है यूजिस्टर की फैलू प्यारी करते हैं अगर किसी रिजिस्टर के value 100 ohm हुआ और अगर plus minus 5 percent हुआ तो उसका range होता है 95 to 105 इसलिए हर रिजिस्टर में tolerance यूज किया जाता है और यह एक 5 band register है जिसका value है 10.3 kilo ohms plus minus 5 percent लेकिन मैं सज़ेश्ट करूँगा कि आप इस register को देखके एक बर value निकालने की कोचिस किजिए ताकि आपके concept भी clear वह जाएगी एक register को देखके कैसे उसकी value निकाला जा सकता है उमीद खरता हों कि वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तम तक आप इस register की value निकालने की कोचिस किजिए तक यू